Hi everyone, welcome to Raj Malhotra IAS group. I am Ankit Kaushal. Hopefully आप अपने घर में सब अच्छे होंगे। तो गाइस अच्छे रहिए, ध्यान रखिए अपना। एंड गाइस आज हम डिस्कस करेंगे Current Affairs के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट टॉपिक और आज का जो हमारा टॉपिक है oil reserve in salt caverns. अभी के लिए अगर हम इंडिया में ऑयल रिजर्व देखें तो वो रॉक केविन बेस्ड हैं और इंडिया में ऑयल रिजर्व आपको कहाँ कहाँ पर देखने को मिलेंगे तो देखिए एक है विशाखापट्टनम में, और विशाखापट्टनम कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में। पडूर एंड मंगलुरु ये दोनों आपको कर्नाटका में देखने को मिलेंगे। और यहाँ पर ये जो तीनों ऑयल रिजर्व हैं ये रॉक केविन बेस्ड हैं और salt cavern and rock cavern होता गया ये हम काफ़ी अच्छे से सेशन में डिस्कस करेंगे। और साथ साथ इंडिया के पास अभी के लिए कितना रिजर्व है वो भी हम इस सेशन में अच्छे से समझेंगे। तो देखिए government on engineering consultancy firm है इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड, ये अभी के लिए स्टडी कर रही है और देख रही है कि राजस्थान में कितना फिजिबल है कि अगर हम वहाँ पर salt cavern based strategic oil reserve बनाते हैं। अब राजस्थान ही क्यों? देखिए राजस्थान में आपको साल्ट ज़्यादा देखने को मिलेगा, डेट्स वाई यहाँ पर हम फिजिबिलिटी अभी के लिए देख रहे हैं। और अगर यहाँ पर फिजिबिलिटी हमें देखने को मिलती है तो इंडिया का पहला salt cavern based oil storage facility आपको राजस्थान में देखने को मिलेगा। और इंडिया में अभी के लिए रॉक केविन बेस्ड कहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे? कर्नाटका में पडूर एंड मंगलुरु में और विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में। अब देखिए यहाँ पर हर कंट्री स्टोरेज क्यों करती है? तो देखिए countries build strategic crude oil reserve to mitigate major supply disruption in global supply chain. अब नाइनटीन सेवेंटीज़ में जो crude oil supply chain disruption हमें देखने को मिला था, तो उसके बाद हर कंट्री यहाँ पर 90 डेज का जो अपना सप्लाई चेन है वो एक तरह से रिजर्व में रखती है। अब देखिए इंडिया वर्ल्ड का थर्ड लार्जेस्ट कंज्यूमर है क्रूड ऑयल के मामले में, और इंडिया की जो डिपेंडेंसी है वो इंपोर्ट पर हमें देखने को मिलती है। 85% हम इंपोर्ट करते हैं। और स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम समझें तो बेसिकली जो स्टोरेज है और जो रिजर्व है वो हम क्यों रखते हैं कि अगर मान लो कि फ्यूचर में अगर इंटरनेशनल वर्ल्ड सप्लाई में डिस्ट्रप्शन हमें देखने को मिलेगी तो हम इंडिया में 90 डेज तक जो सप्लाई है उसको एक तरह से चला सकें। अब एसपीआर कैपेसिटी अगर हम इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से समझें तो 5.33 मिलियन टन हमें देखने को मिलती है, या फिर इसको 39 मिलियन बैरियर भी, बैरियर भी आप कह सकते हैं। और ये 9 पॉइंट डेज की जो डिमांड है उसको फुलफिल कर सकती है। हालाँकि यहाँ पर अगर हम बात करें जो ऑयल कंपनीज है उनका जो स्टोरेज है उसको मिला दिया जाए तो 70 डेज का अप्रोक्सीमेटली हमारे पास सप्लाई चेन है, अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। और एसपीआर कैपेसिटी जो है इसको एनहांस करने के लिए 6 पॉइंट मिलियन टन्स हम टू लोकेशन में स्टोर करेंगे, एक चांदीकोल उड़ीसा में 4 मिलियन टन और पडूर में 2.5 मिलियन टन। ये वाले डायग्राम में आप अच्छे से समझ पाएंगे। जो स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व है S P I, S P R one, इसके अकॉर्डिंगली हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 5.33 M M T बेसिकली स्टोर किया था विशाखापट्टनम में, मंगलुरु में और पडूर में। और एस पी आर सेकेंड में यहाँ पर हमारी government of India 6.5 M M T को स्टोर कर रही है चांदी कोल और पडूर में। और यहाँ पर कितना कितना कहाँ पर स्टोर है ये आप एक बार देख सकते हैं। वैसे आपसे ये एग्जैक्ट फिगर नहीं पूछी जाती, बट चलिए अभी के लिए अगर हम देखें India strategic oil reserve come under petroleum ministry. आप देखिए इस तरह के क्वेश्चन कई बार बन जाते हैं, तो आपको ध्यान रखना है ये पेट्रोलियम मिनिस्ट्री के अंडर आती है। और E I L Engineers India Limited was instrumental in setting up the country's existing S P R. और यहाँ पर जो साल्ट केवन हम राजस्थान में अभी इसकी फिजिबिलिटी देख रहे हैं, तो वो कौन देख रहे हैं, ई I L देख रहा है। हमने स्टार्टिंग में देखा था ना, साल्ट केवन बेस्ड स्टोरेज। अब ये जो स्टोरेज है इस पर हम बेसिकली अभी के लिए क्यों वर्क कर रहे हैं, तो देखिए अगर हम इसको रॉक केवन से कंपेयर करें तो बहुत ही चीपर है, लेस लेबर है, कॉस्ट इंटेंसिव है as compare to rock caverns. और यहाँ पर अगर हम सिंपल वर्ड्स में समझें, ये डायग्राम के अकॉर्डिंगली आप अच्छे से समझ पाएंगे। तो देखिए मान लीजिए कि राजस्थान में अगर हम साल्ट केवन जो स्टोरेज कैपेसिटी है वो बना देते हैं, तो इस तरह से आप यहाँ पर देखेंगे कि हम डिगिंग करके, मतलब जो एग्जीक्यूट करके यहाँ पर स्टोरेज कैपेसिटी जब बनाएंगे तो यहाँ पर ऑलरेडी साल्ट होगा, तो इस साल्ट में पानी डाला जाएगा और पानी में जो साल्ट है वो बहुत ही ईजिली डिजोल्व हो जाता है और उसके बाद हमें ब्राइन सोल्यूशन देखने को मिलते हैं। इस ब्राइन सोल्यूशन को हम बाहर निकालेंगे और then यहाँ पर ऑयल को फिल कर देंगे और यहाँ सरफेस से ही हम ऑयल को कभी भी फिल कर सकते हैं और कभी भी बाहर निकाल सकते हैं। तो ये बहुत ही ईजी मेथड है और लेस लेबर है, चीपर है as compare to rock cavern based. अगर हम यहाँ पर समझें, रॉक केविन्स में क्या होता था कि पहले हम डिगिंग करते थे, फिर यहाँ पर रॉक के थ्रू एक तरह से कंस्ट्रक्ट करे जाते थे इस तरह के जो स्टोरेज कैपेसिटी। ये बहुत ही ईजी कंसेप्ट है कंपेरेटिवली रॉक केविन्स। और साल्ट केविन्स आपको देखने को मिलेंगे यूएसए में। यूएसए बेसिकली जो स्टोरेज करता है अपनी क्रूड ऑयल की वो साल्ट केविन्स में ही करता है। और यूएसए के पास जो स्टोरेज कैपेसिटी है वो इंडिया के कंपेरेटिवली ट्वेंटी टाइम्स ज़्यादा है। तो हम यहाँ पर अगर इजी वे में समझें तो होपफुली आपको ये जो वे है वो समझ में आ गया होगा। एक बार आप इसको अच्छे से देख सकते हैं। उसके बाद अगर हम समझें जो बेसिकली अभी के लिए हम साल्ट केविन्स बना रहे हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया मोर अट्रैक्टिव ऑप्शन है स्टोरिंग ऑयल का। And according to a report by Environmental Solution Initiative, इसके अकॉर्डिंगली भी अगर हम देखें तो काफ़ी ज़्यादा अगर हम यहाँ पर स्टोर करते हैं साल्ट केविन बेस्ड, तो वो कंपेरेटिवली रॉक केविन हम हमें काफ़ी ज़्यादा एक तरह से लो ऑब्जर्वेंसी हमें देखने को मिलती है। अब इसको आप इस तरह से समझ सकते हो, जो यहाँ पर आसपास साल्ट होगा तो इसकी वजह से जो ऑयल की ऑब्जर्वेंसी है वो काफ़ी कम होती है और एक तरह से नेचुरल इम्पेरेबल बैरियर का काम करता है against liquid and gaseous hydrocarbon. और उसके बाद हम यहाँ पर जो रॉक केविन्स और साल्ट केविन्स को समझें तो ये हम ऑपरेट कर सकते हैं थ्रू सरफेस, जैसे कि मैंने आपको बताया था। और एसपीआर प्रोग्राम जो है वो बेसिकली यूनाइटेड स्टेट के पॉइंट ऑफ व्यू से हम देखते हुए इंडिया में इसको बनाने की सोच रहे हैं। और यूएसए में आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा, गल्फ ऑफ मेक्सिको।
और ये आपको टेक्सास और लुसियाना वाले एरिया में देखने को मिलेगा। और देखिए कैपेसिटी जो यूएसए की अभी के लिए कितनी है, 727 मिलियन बैरियल, और इंडिया की कितनी है अब 39 मिलियन बैरियल। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अप्रोक्सीमेटली 20 टाइम्स जो यूएसए की कैपेसिटी है वो इंडिया से ज़्यादा है। Salt cavern are, are also use to store liquid fuel, natural gas, compressed air and hydrogen. उसके बाद अगर हम बात करें राजस्थान ही क्यों, जैसे कि मैंने आपको बताया था राजस्थान में आपको साल्ट फॉर्मेशन ज़्यादा देखने को मिलता है अगर हम इंडिया के कंटेक्स्ट में समझें। और राजस्थान में अभी के लिए हम एक रिफाइनरी भी बना रहे हैं बार्नर में। अगर यहाँ पर देखिए हम साल्ट, जो salt carbon based storage capacity बनाते हैं तो हमारे लिए बेनिफिशियल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको एक रिफाइनरी भी देखने को मिलेगी। और इंडिया में कहाँ कहाँ पर रिफाइनरी है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे भटिंडा, पानीपत, मथुरा, बीना, बारनेर, जम जामनगर और उसके बाद गोहाली। तो ये इन एरियाज़ में आपको यहाँ पर बेसिकली रिफाइनरीज देखने को मिल जाएगी। उसके बाद देखिए जो यहाँ पर अगर अभी के लिए हम समझें साल्ट कैविन्स, इसको बनाने के लिए जो टेक्नोलॉजी है वो इंडिया के पास नहीं है, इंक्लूडिंग अगर हम बात करें जो ई I L है इसके पास भी एज सच अभी के लिए टेक्नोलॉजी नहीं है। तो हम अभी के लिए हेल्प ले रहे हैं Germany based D E P dot K B P K B B G M B H, और ये कंपनी हमारे टेक्नोलॉजी के लिए हेल्प करेगी और उसके बाद ही हम साल्ट कैविन बेस्ड जो स्टोरेज कैपेसिटी है उसको बना पाएंगे। और अगर एक बार यहाँ पर हमें टेक्नोलॉजी का पता लग जाता है तो उसके बाद हमें यहाँ पर एक तरह से आइडिया हो जाएगा कि इनको बनाने के लिए कितना कॉस्ट जाएगा। और उसके बाद अगर हम समझें India strategic oil reserve are part of the effort to build sufficient emergency stockpiles. ये तो जैसे मैंने आपको बता ही चुका हूँ, फर्स्ट ऑयल क्राइसिस हमें नाइनटीन सेवेंटीज़ में देखने को मिला था और अभी के लिए हमारे पास तीन रॉक कैवन बेस्ड फैसिलिटी हैं जहां पर हम ऑयल को स्टोर करते हैं। और इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के अकॉर्डिंगली अगर हम समझें हर कंट्री के पास 90 डेज का स्टोरेज होना चाहिए और हमारे पास अभी के लिए स्टोरेज कितना है 9 डेज का, तो हम अभी के लिए मानकर चलते हैं जो ये स्टोरेज कैपेसिटी है उसमें हमें 9.5 डेज का देखने को मिलता है। और जो ऑयल कंपनीज हैं, ऑयल मार्केटिंग कंपनी, इनके पास अप्रोक्सीमेटली 64.5 डेज का स्टोरेज है। तो हमारे पास 74 डेज का स्टोरेज है, तो हम इंडिया में जो डिमांड है उसको फुलफिल कर सकते हैं, लेकिन हमारे पास मिनिमम 90 डेज का स्टोरेज होना चाहिए। एंड यहाँ पर India also decide to commercialise its strategic petroleum reserve. अब इंडिया एक तरह से यहाँ पर जो पेट्रोलियम रिजर्व है उसको कमर्शियलाइज करने जा रहे हैं। मतलब अगर कोई भी कंट्री इंडिया में अपना ऑयल स्टोर करना चाहती है तो वो कर सकती है, जैसे Abu Dhabi national oil company का जो बेसिकली क्रूड ऑयल है वो इंडिया में स्टोर है 0.8 मिलियन टन। तो इस तरह से हम कमर्शियलाइज भी यहाँ पर बेसिकली देख रहे हैं कि हमारी इंडियन गवर्नमेंट कमर्शियलाइज भी इसको कर रही है। और अगर मान लो कि यहाँ पर इंडिया में कोई भी कंपनी आकर अपना यहाँ पर रिजर्व बनाती है तो कुछ टाइम तक मान लो कि पाँच से दस साल तक जितना भी उनका कॉस्ट आएगा इस रिजर्व को बनाने के लिए, तो पाँच से दस साल वो इस रिजर्व को यूज़ करेंगे और जब तक उनका कॉस्ट पूरा नहीं हो जाता उसके बाद ये रिजर्वर किसका हो जाएगा, इंडिया का। तो इस तरह के बेनिफिट्स भी हम यहाँ पर देख सकते हैं। तो होपफुली सेशन में आपको जो जो पॉइंट्स मैंने आपको बताया वो क्लियर हो गए होंगे। इनकेस अगर आपका कोई डाउट है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में पोस्ट करेगा। नेक्स्ट सेशन में बहुत जल्द मिलते हैं, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Thank you so much.